स्टूडेंट्स, आप अपने एग्जाम को लेकर कितने एक्साइटेड हैं या कितने उस पर काम कर रहे हैं मुझे तो नहीं पता, लेकिन मैं बहुत एक्साइटेड हूं आपके बोर्ड एग्जाम दो हज़ार बाईस को लेकर। और उसके लिए आप कितना वर्क करोगे ये मैं नहीं जानता हूं, लेकिन मैं कितना वर्क आपके लिए कर रहा हूं ये मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं और बहुत प्योरली जानता हूं। भले ही इस साल एग्जाम डिले हुए हैं, कोई बात नहीं, बट नेक्स्ट ईयर आपका कोई एग्जाम डिले नहीं होने वाला। जैसा कि आपको पता है कि हर जगह के एग्जाम फाइनली अगर फरवरी मा, मार्च में कराया गया होता तो हो गया होता, लेकिन ड्यू टू बहुत सारी चीज़ें हैं उसके कारण पोस्टपोन हुई। बट नेक्स्ट ईयर के एग्जाम आप ये मान के चलो कि विद the time होना है, यानी फरवरी लास्ट फरवरी लास्ट या मार्च, ठीक है, इन्हीं दो मंथ में आपके एग्जाम हो जाने हैं, ठीक है। तो आप जो बोर्ड एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो आपके पास कितने महीने आप ये जोड़ लेना। आप ये मत सोचना कि भाई पोस्टपोन्ड वाला सिस्टम आ जाएगा चाहे कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अगर ये सोच लिए ना तो तुम कुछ नहीं कर पाओगे, पूरे ईयर तुम्हारा बर्बाद होगा, शून्य बटा सन्नाटा हो जाएगा, कुछ नहीं पाने वाले हो। अगर कुछ पाना है तो you will have to, आपको करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा। आपको इस इसको टारगेट मानना कि मेरा एग्जाम फरवरी मार्च में है और मुझे पढ़ना है, इतने कम समय में हमें इतनी सारी चीज़ें कंप्लीट करनी है। आठ नौ नौ महीने में हमें नौ से दस महीने में ये सब चीज़ें कंप्लीट करनी है और पढ़ाई करनी है। ये अगर सोच के चलोगे ना तो मैं कह रहा हूँ गारंटी के साथ मैं आपको वादा कर रहा हूँ आप सीखोगे। लेकिन अगर आपको चूहे खाना है तो चूहे खाओ, नो प्रॉब्लम, फिर चूहे खाओगे तो चूहे लिख के आना भी पड़ेगा एग्जाम में। बट आप वर्क करना चाहते हो किस पे, बोर्ड एग्जाम पे, किस पे, बोर्ड एग्जाम पे वर्क करना चाहते हो तो आपको अभी से लगना पड़ेगा और लग जाओ। डेट मैंने बता दिया आपको, एक्सपेक्टेड डेट थोड़ी बहुत इधर उधर हो सकती है, बट नो डाउट आपके लिए ये मोटिवेशन का काम करेगा। ये बताने का मेरा ये वीडियो बनाने का ही मतलब था, ये मोटिवेशन का काम करेगा कि एग्जाम कब होगा आपका, ठीक है। तो स्टूडेंट्स याद रखना इस चीज़ को कि कैसे क्या करना है, आपको पढ़ाई करनी अभी से लग जाओ, चाहे आपकी कोई भी सब्जेक्ट हो, पी सी एम के हो, पी सी बी के हो, आप किसी भी चीज़ से हो, आपको अभी से set set T is equal to zero से स्टार्ट कर दो। सेट टी, अब जो किया किया, अभी तक जो नहीं किया नहीं किया, कितना बर्बाद हो गया, बहुत से दोस्त छूट गए, बहुत सी पढ़ाई बर्बाद हो गई, नो डाउट नो प्रॉब्लम। अब हम T is equal to zero मान के स्टार्ट कर दो अभी, जब जगो तभी सवेरा। ये वीडियो जब भी तुम देख रहे हो तो अभी से स्टार्ट कर दो आप उस समय पढ़ना, जितने भी टाइम होगा ना आपको एक्चुअली में मोटिवेशन ही मिलेगा। और जितना पढ़ोगे, जितनी चीज़ें आप फोकस्ड करते जाओगे बुक पे, चाहे अपने क्वेश्चंस पे, अपने माइंड को क्वेश्चंस पे लाओ, क्वेश्चन को सॉल्व करो, प्रैक्टिस करो, मैथमेटिक्स के हो, फिजिक्स के हो, केमिस्ट्री को, जितना तुमने टेंथ में पढ़ा ना साइंस, उतना एक चैप्टर होता है ट्वेल्थ में, ठीक है। इलेवेंथ में आपने देख ही लिया होगा बहुत अच्छे से। अब आप इतना ही अनुमान लगा लो कि कितनी चीज़ें बर्डन है, पढ़नी है आपको। अगर बहुत आगे जाना है तो इलेवेंथ को तो पकड़ के रखना है, होल्ड करके रखना है, साथ में ट्वेल्थ को लेके चलना है, साथ में आपके परसेंटेज भी आने चाहिए। तो ये चीज़ें हैं। तो भाई साहब आपको रुकना नहीं है, थकना नहीं है। अगर रुक गए, थक गए तो कुछ नहीं होगा। बस धीरे धीरे बट चलते रहो, धीरे धीरे बट चलते रहेंगे तो आपको कुछ ना कुछ मंजिल मिल ही जाएगी जो आपने सेट किया है। मैंने बार बार बताया, अपने टारगेट को सेट कर लो, अपने रूम में जहां भी रहते हो वहां सेट कर लो, वही आप डेली देखो, उस पर काम करो। सुबह देखो, शाम को देखो, दोपहर देखो, काम करो। यानी दिन भर देखते ही रहे ना, काम भी करना है। तो चलिए आप बताइएगा क्या चीज़ें और हो सकता है इसमें, कमेंट करके कि ये परफेक्ट है कि नहीं जो मैंने आपको बताया है। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई साहब, पूरी कंप्लीट वीडियो मिलेगी आपके इस चैनल पे और ए टू जेड तैयारी करवाई जाएगी, ठीक है। और ऐप मैं बता देता हूँ, अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो मैं आपके लिए एक ऐप बता देता हूँ, रेशवा एकेडमी ऐप, ठीक है। इस ऐप को जब डाउनलोड करोगे ना, रेशवा एकेडमी ऐप को, जब इस ऐप को डाउनलोड करोगे तो क्लास ट्वेल्थ सेक्शन लिखा होगा, क्लास ट्वेल्थ सेक्शन लिखा होगा। इस सेक्शन में जाना, ना मात्र की फी में आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन, कंप्लीट मतलब हर एक सब्जेक्ट की प्रिपरेशन होगी, लाइव वीडियोस चलेंगे आपके, लाइव क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। तो आपको देरी किस बात की है, जल्दी जाओ और चेक करो। तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।